Palwal जिले में खेल एवं युवा कार्यक्रम विभाग द्वारा चौदह तारीख को तिरंगा यात्रा का आयोजन किया जाएगा, जिसको लेकर क्या तैयारियां की गई हैं जानते हैं यहाँ के खेल अधिकारी से, मैरी मसीह से, कि किस तरह तिरंगा यात्रा का आयोजन किया जाएगा और कहाँ से शुरू होगी और कहाँ ख़त्म होगी। क्या कहेंगे मैडम इस पूरी यात्रा को लेकर?
पचहत्तरवें वर्षगांठ पे हम लोग एक तिरंगा यात्रा निकालेंगे खेल विभाग, जो कि सुभाष स्टेडियम से स्टार्ट होके आगरा चौक तक या उससे भी आगे ले जाके उसको यू टर्न लेके अंडरपास से लेके यहीं पे समाप्त करेंगे। और इसके लिए बच्चों में काफ़ी उत्साह है, बच्चों में उनको काफ़ी ज़्यादा वो हो रहा है कि कब ये यात्रा हम करवाएं। और हमें भी अच्छा लग रहा है कि बच्चों में इस देशभक्ति की भावना जाग रही है इस तरीके से। और यही हमारा संदेश है कि बच्चे इसके लिए इसकी अहमियत को समझें और इसकी जो हमें आज़ादी मिली है इसकी वर्षगांठ को खुशी खुशी मनाएं अपने।
अगर हम बात करें यहाँ पर कि ये तो खेल एवं युवा विभाग द्वारा आप करा रहे हैं, परंतु प्रशासनिक तौर पर अगर हम बात करें तो क्या प्रशासन के आला अधिकारी कर्मचारी इसमें मौजूद रहेंगे इस यात्रा में?
हाँ, उम्मीद जताई जा रही है कि प्रशासन और खेल विभाग मिलके ही इस यात्रा को पूर्ण करेंगे और पुलिस विभाग, प्रशासन और यहीं से हम उनका भी इसी में भागीदारी रहेगी और पुलिस डिपार्टमेंट और स्कूल के बच्चे और हमारे जो खिलाड़ी आएंगे उन्हीं के साथ हम इस यात्रा को पूर्ण करेंगे।
एक मैम आखिरी सवाल आपसे ये कि उद्देश्य क्या है इस तिरंगा यात्रा का और लगभग कितनी लोग इसमें शामिल होंगे,
इसमें करीब करीब ढाई सौ से तीन सौ जो है बच्चे हैं और बड़े हैं जो सभी इसमें शामिल होंगे। और इसका उद्देश्य है कि अपने बच्चों के बच्चों के दिल में इसकी राष्ट्रीय प्रेम की भावना जगाना, इसके उद्देश्य।
कितने बजे शुरू की जाएगी?
ये सवेरे सात बजे शुरू की जाएगी और उसके बाद यहीं पे साढ़े सात या आठ बजे इसकी समापन हो जाएगा।
देखिए, कहीं ना कहीं देशभक्ति भावना को आम लोगों के दिल में किस तरह जगह दी जाए उसको लेकर यह कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है और सुबह सात बजे इस कार्यक्रम का विधिवत शुरुआत करने के बाद लगभग नौ बजे इसका समापन किया जाएगा। तमाम जो चीज़ें हैं, अगर हम बात करें यहाँ पर खेल एवं युवा विभाग द्वारा कई ऐसे आयोजन लगातार जिले में किए जा रहे हैं कि जिससे युवाओं को लेकर जागरूक भी किया जा रहा है, ताकि देशभक्ति भावना के साथ साथ किस तरह अपने शहर को स्वच्छ रखा जाए, कैसे खेल भावना को खेल के प्रति बढ़ावा दिया जाए और तमाम ऐसी कुछ चीज़ें हैं जिनसे युवाओं को ओतप्रोत कराने का काम खेल एवं शिक्षा युवा विभाग द्वारा किया जा रहा है। कैमरामैन करतार के साथ नितिन शर्मा, India news, Palwal.